हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मैं पीयूष कुमार त्रिपाठी स्वागत करता हूं आप सभी का अपने YouTube channel SCSedupoint पर। तो फ्रेंड्स, आज हम फिर से कार्बनिक यौगिकों के आईयूपीएसी नाम से संबंधित वीडियो लेकर हाजिर हैं। जैसा कि आपने पिछले वीडियो में देखा था, हमने ये सीखा कि हम किसी कार्बनिक यौगिक के नाम से उसकी संरचना कैसे बनाएं। किसी कार्बनिक यौगिक के नाम से उसकी संरचना कैसे बनाएं। आज की वीडियो हमारी इस टॉपिक से संबंधित है कि हम किसी कार्बनिक यौगिक का यदि बंध रेखा चित्र दिख जाए तब उसकी संरचना कैसे बनाएं और उसका आईयूपीएसी नाम कैसे लिखें, क्योंकि आपको पुस्तकों में बहुत सारी ऐसी समस्याएं मिल जाती हैं जिसमें आप लोग ये देखे होंगे कि इस तरह से कुछ चीज़ बना दिया जाएगा, ये इस तरह से आपको बना के दे दिया गया, बोल दिया जाएगा इसका आईयूपीएसी नाम लिखो। ये प्रकार से आपको बना हुआ दिखेगा, बोल देगा इसका आईयूपीएसी नाम लिखो। ये प्रकार से आपको दिखेगा, बोल देगा इसका आईयूपीएसी नाम लिखो। तो इस प्रकार से हमें बहुत सारी ऐसी समस्याएं मिल जाती हैं। तो आज हम इन्हीं चीज़ों के बारे में सीखेंगे कि हम इनका आईयूपीएसी नाम लिखते कैसे हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो हम शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक अवश्य कर दें और आप कॉपी पेन लेकर बैठ जाइए, क्योंकि आज हम इसे काफ़ी विस्तारपूर्वक समझेंगे और इसकी हम संपूर्ण व्याख्या भी करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है कार्बनिक यौगिकों का बंध रेखा चित्रण। तो अब कार्बनिक यौगिकों का बंध रेखा चित्रण अगर हमको दिया गया तो उसका आईयूपीएसी नाम कैसे लिखेंगे, सबसे पहले आप कुछ बातों को समझ लीजिए। पहली बात तो आपको ये समझनी है कि यदि बंध रेखा चित्रण आपको दिख रहा है, क्या दिख रहा है, बंध रेखा चित्रण आपको दिख रहा है, तो इसमें जो कार्बन की संख्या होती है सभी कोनों पर और सभी किनारों पर होती है। बात को ध्यान से समझिएगा, जितने आपको कोने दिखे उतने कार्बन होंगे, जितने किनारे दिखे उतने कार्बन होंगे। मतलब जहाँ जहाँ कोना दिखा, जहाँ जहाँ किनारा दिखा, वहाँ वहाँ आपको क्या रख देना है, कार्बन रख देना है। आप इस बात को गांठ बांध लीजिए। बंध रेखा चित्रण में जितने कोने जितने किनारे दिखे तुरंत आपको वहाँ पे क्या करना है, कार्बन रख देना है। पहला टारगेट आपका यही होना चाहिए। ये आपने कर लिया। उसके बाद आपको दूसरा काम क्या करना है ये देखिएगा।
यदि उस बंध रेखा चित्र में आपको डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड दिख रहा है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, द्विबंध या त्रिबंध, मतलब अगर वहीं वहाँ पे कहीं डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड दिखा तो जैसे ही आपको डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड दिखा, ये डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड जहाँ पर समाप्त होते हैं उसके ठीक पहले और उसके ठीक बाद दोनों जगह कार्बन लगाना। जैसे ये देखिए, यहाँ पर मैंने ऐसे बनाया और मैंने डबल बॉन्ड देखिए यहीं तक बनाया, तो आपको कार्बन यहाँ भी रखना है, यहाँ भी रखना है और ये दोनों किनारे हैं यहाँ भी रखना है। देखिए चार कार्बन हो गए। वैसे तो अगर आप देखते तो आपको दिख रहा था कि एक किनारा दो किनारा दो ही कार्बन है, नहीं, लेकिन जहाँ पे डबल बॉन्ड ख़त्म हुआ वहाँ पर भी कार्बन और जहाँ से शुरू हुआ था वहाँ से भी कार्बन। लेकिन देखिएगा अगर ये ऐसे दोनों बराबर बराबर हैं तब तो कार्बन केवल यहीं रहेगा, वो तो आपको पता ही होगा कि डबल बॉन्ड जहाँ पे ख़त्म वहाँ पे कार्बन, जहाँ से शुरू वहाँ भी कार्बन। इसीलिए आप उसको ध्यान से देख लीजिएगा कि रेखा चित्र में डबल बॉन्ड कहाँ तक बनाया है, नहीं तो पता चला कि ऐसे बनाया हुआ है। देखिए मैं आपको करके दिखाता हूँ, पता चला आपको इस तरह से करके दिखाया हुआ है तो कह दीजिए नहीं है तो लगता है गलत हो गया है, एग्जामिनर ने गलत छाप दिया, वो छापने वाला गलत छाप दिया, प्रिंटर गलत छाप दिया है। आप ज़्यादा ज्ञानी बन जाइए, उसको कह दीजिए नहीं भैया ये ऐसे था, पूरा बड़ा सा था, पूरा बड़ा कर लीजिए उसको, तो या तो गलत हो जाएगा। इसीलिए आप उसको ध्यान दीजिएगा कि करना क्या है। जहाँ पे बंद ख़त्म हुआ उसके बाद कार्बन, जहाँ से शुरू हुआ था उसके ठीक पहले कार्बन आपको लगाना आवश्यक है। ये चीज़ आप ध्यान में रखिएगा। उसके बाद आपको अगला काम क्या करना है ये देखिएगा। आपको अगला काम ये करना है, ध्यान दीजिए कि इन यौगिकों में जो कार्बन की शेष बची संयोजकता है, मतलब जब आपने कार्बन लगा लिया हर जगह पे डबल बॉन्ड से पहले डबल बॉन्ड के बाद, तो उसकी जो शेष बची संयोजकता वो तो आप पहले से ही जानते हैं किसके द्वारा आपको पूरी करनी है, हाइड्रोजन के द्वारा आपको पूरी करनी है। ये तो हमारा माना हुआ नियम है, पहले से हम जानते हैं इसको। फिर एक चीज़ आप बात को ध्यान से समझे रहिएगा कि रेखा चित्रण में हम केवल छिपा किसको सकते हैं, केवल कार्बन और हाइड्रोजन को। अगर अन्य तत्व इसमें हैं तो वो आपको दिखाए जाएंगे, जैसे ऑक्सीजन है, क्लोरीन है, वो आपको दिखाया जाएगा, ठीक है। जैसे यहाँ पे अगर कोई ऐसे तीर लगा के सी एल जोड़ा गया तो वो सी एल आपको दिखाया जाएगा, सी एल को नहीं छिपा सकते। केवल किसको छिपाते हैं रेखा चित्रण में, कार्बन को और हाइड्रोजन को। तो आप इसको गांठ बांध लीजिए। सबसे पहला काम आपको क्या करना है, जितने कोने दिखे वहाँ कार्बन, जितने किनारे दिखे वहाँ कार्बन। डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड दिखा तो जहाँ पे डबल बॉन्ड शुरू हो रहा है वहाँ पर भी कार्बन रखो और जहाँ पे ख़त्म हो रहा है वहाँ पर भी कार्बन रखो, ये आपका नियम होना चाहिए। उसके बाद जो बची हुई संयोजकता है उसको आप हाइड्रोजन से पूरा करिए, फिर आप आगे बढ़ते चले जाइए, उसका आईयूपीएसी नाम लिख लीजिए गिनती करके। आपको आईयूपीएसी नाम लिखना मैंने पिछली वीडियो में सिखा रखा है, आप उन सब वीडियो को देख लीजिए।
उसके बाद आप इस वीडियो को देखिए जिससे आप आईयूपीएसी नाम आसानी से समझ सकें। तो मैं आपको कुछ एग्जाम्पल करके दिखाता हूँ जिससे आपको समझ में आ जाएगा कि रेखा चित्र से हम आईयूपीएसी नाम कैसे लिखें, और गारंटी है आज के बाद से ये आपको कभी नहीं भूलेगा, बस आप ध्यान से देखते जाइए। तो करना क्या है ये देखिएगा आप। शुरू करते हैं अब हम। तो ध्यान दीजिए, हमारा पहला एग्जाम्पल आपके सामने उपस्थित हो चुका है। इसको देखिए, यहाँ पे ये कैसे दिखाया गया है। ये सबसे पहले तो आप याद रखिए, जितने कोने हैं आपको उतने कार्बन लगाने हैं। तो मैं इसकी संरचना बनाना शुरू करता हूँ। सर्वप्रथम हम यहाँ से शुरू करते हैं। देखिएगा, एक लगाया हमने सी, इसके ऊपर हमने कोना लिया, देखिए यहाँ पे कोना दिखा, ये भी सी। आप आइए नीचे, यहाँ भी कोना देखिए, ये भी सी। उसके बाद यहाँ पर कोना दिखा, ये भी सी। और यहाँ से देखिए नीचे आकर तो यहाँ पर ओ एच जुड़ ही चुका है, इसलिए यहाँ आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। आप इसको विस्तार पूर्वक देख लीजिएगा। पहले यहाँ से हमने शुरू किया था, एक कोना हमने लिखा सी, उसके ऊपर गए फिर सी, फिर इधर नीचे मुड़ा सी, यहाँ ऊपर गया सी, यहाँ पे जुड़ गया ओ एच, ओ एच जुड़ा है वहाँ पे, वहाँ भी कार्बन मत जोड़ दीजिएगा, हो गया और कुछ नहीं दिखा। कार्बन की बची हुई संयोजकता को हाइड्रोजन से पूरा कीजिए। तो यहाँ पे आप देखेंगे तीन लगेगा, यहाँ पर आप देखेंगे दो लगेगा, यहाँ पर भी दो लग जाएगा, और यहाँ पर भी कितना लग जाएगा, दो लग जाएगा। इस प्रकार से आपकी एक कार्बन की श्रृंखला बन गई। अब आप देखिए इसमें गिनती किस प्रकार से करते हैं हम, कैसे करेंगे गिनती, आप इसको देखिए क्या होगा यहाँ पे। सबसे पहले इसमें हमको खोजना है मुख्य क्रियात्मक समूह। दिखा मुख्य क्रियात्मक समूह कौन, ओ एच दिखा आपको। तो गिनती उस किनारे से की जाएगी जिस किनारे से ये ओ एच समूह नज़दीक है। तो आप इस पे किनारा खोजिए, किनारा आपको यहाँ दिखा और एक ठो ये दिखा। तो अगर इस किनारे से चलते हैं तब तो एक दो तीन चार चौथे पे आएगा, उस किनारे से हम आएंगे तो पहले पे आएगा, अर्थात गिनती इधर से गिनी जाएगी। तो एक दो तीन चार, नाम लिखना, इसका नाम लिखिए। अब आप नाम लिखने के लिए पहले प्रीफिक्स खोजिए। प्रीफिक्स कैसे खोजते हैं हम, मुख्य क्रियात्मक समूह छोड़ते हैं, ओ एच को छोड़ दीजिए। श्रृंखला के सभी कार्बन को छोड़ते हैं तो मुख्य कार्बन श्रृंखला के आए चार कार्बन, चारों कार्बन्स को आप छोड़ दीजिए, छोड़ दिया हमने, बचा क्या, कुछ नहीं बचा। जब कुछ नहीं बचा तो प्रीफिक्स है ही नहीं, नहीं प्रीफिक्स है तो इसका आईयूपीएसी नाम आप रूट वर्ड से शुरू कीजिए। रूट वर्ड चार कार्बन के लिए क्या होता है, ब्यूट। उसके बाद देखिए कोई डबल बॉन्ड है क्या, नहीं है, डबल बॉन्ड नहीं है तो लगा दीजिए एन, ए एन ई लगा दिए। लेकिन एक चीज़ ध्यान में रखिएगा, यहाँ पे सफिक्स सेकेंड है ओ एच, और ओ एच का नाम क्या होता है, सफिक्स सेकेंड नाम ऑल।
तो अब तो सफिक्स सेकेंड जोड़ने के लिए हमें सफिक्स फर्स्ट का ई हटाना होता है, हमने आपको पहले वीडियो में बता रखा है। तो आप इसको देखिएगा, क्या करेंगे हम, हम हटाएंगे ई को, ठीक है, हम इस ई को हटा देंगे, ध्यान दीजिएगा आप। तो ए एन केवल रखेंगे, हमने ई को हटा दिया, ठीक, तो ई हटा दिया हमने। अब इसका नाम क्या था, ऑल था ना, तो इसके बाद आप ऑल जोड़ दीजिए, चूंकि पहले कार्बन पर ही है इसलिए आपको वन लगाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप लगाना चाहते हैं तो वन ऑल कर सकते हैं इसको, ठीक है। तो इसीलिए ये पहले कार्बन पर है, हमें लगाने की ज़रूरत नहीं है। अगला एग्जाम्पल देखते हैं, ये आपको समझ में आ गया, क्लियर है। अगले एग्जाम्पल की ओर बढ़ते हैं, ध्यान दीजिएगा आप। तो ये दूसरा एग्जाम्पल आपके सामने आ चुका है। इसमें आप देखेंगे क्या हुआ है। सबसे पहले तो आपको कार्बन रखना है। यहाँ पर देखिए एक डबल बॉन्ड दिख रहा है। अब ये मत कहिएगा कि ये एग्जामिनर की गलती है सर जी, आपकी गलती है, आप डबल बॉन्ड उसमें छोटा सा दिखाएं। नहीं, ये गलती नहीं है, ये वही संरचना ही है। तो डबल बॉन्ड जहाँ से शुरू एक कार्बन वहाँ भी आपको रखना पड़ेगा, जहाँ पे ख़त्म वहाँ भी रखना पड़ेगा। बाकी कोनों और किनारों पर तो कार्बन रहेगा ही, वो फिक्स है। तो अब देखिए इसकी संरचना बनाइए आप, पहले यहाँ से शुरू करिए, इसको एक कार्बन रखिए, आप ये देखिए सिंगल बॉन्ड से आगे बढ़े, यहाँ पर मिल गया आपको, फिर ये लगा डबल बॉन्ड, यहाँ पर भी एक कार्बन रखना है, फिर ये गया ऊपर, देखिए यहाँ पर आया एक कार्बन, चार कार्बन यहीं तक हो गए आपके। उसके बाद से एक मिनट, संरचना थोड़ा नीचे बनाते हैं। देखिए संरचना में यहाँ नीचे बनाते हैं, पहले लगा कार्बन, यहाँ से शुरू किए, फिर पहुँचे हम यहाँ पर, देखिए सिंगल बॉन्ड के द्वारा एक कार्बन यहाँ भी रखेंगे, डबल बॉन्ड लगाए, देखिए जैसे ही यहाँ ख़त्म हुआ वहाँ भी एक कार्बन लगाएंगे, फिर देखिए यहाँ कोने पर आपको एक कार्बन लगाना है, कैसे, सिंगल बॉन्ड से आगे बढ़े ये, फिर यहाँ से देखिए ऊपर गया, यहाँ पर एक कार्बन लगा, फिर यहाँ से नीचे आया, यहाँ पर एक कार्बन लगा, आपने सब कार्बन लगा दिए। बची हुई संयोजकताओं को हाइड्रोजन से पूरा करिए, इसको तीन चाहिए, इसको एक हाइड्रोजन चाहिए, आपको पता होगा बंद पूरे पीछे आपको समझा चुका हूँ मैं, इसलिए ज़्यादा टाइम बर्बाद करने की यहाँ ज़रूरत नहीं है। एक हाइड्रोजन की यहाँ भी ज़रूरत, इसका देखिए दो पूरा है, इसको दो की ज़रूरत, इसका भी दो पूरा है, दो की ज़रूरत, इसका एक पूरा है, इसको तीन की ज़रूरत हो गया। इस प्रकार से आपकी संरचना बन गई। तो अब देखिएगा इसकी गिनती किधर से करेंगे। इसमें तो पहले हमें मुख्य क्रियात्मक समूह खोजना है, जो कि नहीं है, मुख्य क्रियात्मक समूह नहीं है। तो अब हम देखेंगे द्विबंध, द्विबंध दिखा इसमें, कहाँ दिखा? देखिए ये दिखा आपको द्विबंध, दिख गया द्विबंध आपको दिखा। इसलिए गिनती अब उस किनारे से होगी जिस किनारे से डबल बॉन्ड नज़दीक हो। तो किनारे तो हमारे पास दो ही हैं, अगर इधर से चलते हैं देखिए दूर होगा, इधर से हम जाएंगे तो नज़दीक आएगा। तो गिनती कर लीजिए, एक दो तीन चार पाँच और छः, छः कार्बन की गिनती हो गई। मुख्य क्रियात्मक समूह तो था नहीं इसमें, वरीयता हमने द्विबंध को दी। प्रीफिक्स खोजिए, कोई प्रीफिक्स है क्या इसमें? नहीं है प्रीफिक्स। रूट वर्ड से शुरू करिए। छः कार्बन के लिए रूट वर्ड क्या होता है? हेक्स होता है ना, छः कार्बन के लिए रूट वर्ड हेक्स होता है, हेक्स। उसके बाद से double bond, suffix first double bond है, किस कार्बन पर है? देखिए गिनती आपने इधर से शुरू की ना, तो इधर से दूसरे कार्बन पर वो दिख रहा है, तो हेक्स लिखिए, टू लिखिए और डबल बॉन्ड का नाम क्या होता है? ईन। इसका नाम हो गया हेक्स टू ईन, या इसको इस तरह से भी आप लिख सकते हैं, टू हेक्स ईन भी लिख सकते हैं, कोई गलती नहीं है, या हेक्सीन टू भी लिख सकते हैं। ये ध्यान दीजिएगा, दोनों नाम इसके हो सकते हैं, या हेक्स टू ईन या टू हेक्स ईन, ठीक है ना। ये प्रकार से आपका ये एग्जाम्पल हो गया, ठीक, क्लियर। अब हम इसमें प्रीफिक्स घुसाते हैं, कुछ प्रीफिक्स और मुख्य क्रियात्मक समूह दोनों चीज़ें घुसाते हैं, ध्यान दीजिएगा आप। तो ये रहा आपके सामने अगला एग्जाम्पल। इस उदाहरण में आप ध्यान दीजिए, सर्वप्रथम तो हम इसकी संरचना बनाते हैं, कैसे बनाते हैं ये देखिएगा। संरचना इसकी कैसे बनेगी, पहले तो यहाँ से शुरू करिए, एक कार्बन आप रख दीजिए, फिर देखिए यहाँ तक एक सीधी लाइन आई तो यहाँ तक आपको सीधे चले आना है, एक दूसरा कार्बन रख देना है, ठीक है ना, रख दिए आप। थोड़ा सा इसको हम बड़ा कर लेते हैं, दूसरा कार्बन आपने यहाँ पे रख दिया। फिर देखिए यहाँ से तिरछा निकला हुआ है तो यहाँ पर भी एक कार्बन रखेंगे, फिर आगे सीधा गया हुआ है, यहाँ पर भी आप एक कार्बन रखेंगे। फिर देखिए यहाँ से नीचे की ओर मुड़ा है, यहाँ पर भी एक कार्बन रखेंगे और वहाँ डबल बॉन्ड के साथ लगा हुआ है ओ, फिर ऊपर गया, यहाँ पर भी आप एक कार्बन रखेंगे। ये प्रकार से आपकी संरचना बनी। इसमें हाइड्रोजन को पूरा करिए, तीन चाहिए, इसको एक चाहिए, इसका एक बंध पूरा है तो तीन चाहिए, इसको दो चाहिए। इस कार्बन का देखिए दो नीचे एक इधर इधर, चार पूरा है, एक भी नहीं चाहिए। लास्ट वाले कार्बन को तीन चाहिए। तो इस प्रकार से आपकी संरचना बन गई। तो आप इसमें गिनती करिए, गिनती के लिए आपको मुख्य क्रियात्मक समूह खोजना है। है इसमें मुख्य क्रियात्मक समूह कौन है? ये देखिए सी ओ, जिसका नाम होता है ओन। क्या होता है? ओन। सफिक्स सेकेंड नाम है ओन, कीटोन, आपने सुना होगा कीटोन, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पर गिनती हम किस टर्मिनल कार्बन से करें। गिनती तो आपको तीन टर्मिनल कार्बन इसमें दिख रहे हैं, कौन कौन से देखिए, एक ये दिखा, एक ये दिखा और एक ये दिखा। टर्मिनल कार्बन, टर्मिनल कार्बन आपको तीन दिख गए इसमें, जो सबसे किनारे किनारे हैं। तो गिनती कहाँ से करें, जहाँ से ये ओन समूह नज़दीक आएगा, तो इधर से आ रहा है, तो गिनती यहाँ से कर लीजिए। देखिए इसको कर लीजिए एक, ये दो, ये तीन, तीन है ये, इसको यहाँ पे चार और इधर सामने आ गए पाँच। अब ऊपर भी चले जाते तब भी पाँच बनता, ऊपर भी आप जा सकते थे। तो पाँच कार्बन की आपकी श्रृंखला बन गई। अब इसमें आपको खोजना है प्रीफिक्स इसका iupac नाम लिखने के लिए। तो प्रीफिक्स कैसे खोजेंगे, इस कीटोन को छोड़िए, मुख्य क्रियात्मक समूह को छोड़िए, मुख्य कार्बन की श्रृंखला को छोड़िए, जो बचा वो प्रीफिक्स है। तो क्या बचा अब देखिए, तो क्या बचा, आपने ये कीटो समूह छोड़ दिया, बाकी पांचों कार्बन की श्रृंखला छोड़ दी। देखिए ये एक्स्ट्रा आपका बचा हुआ था ना, जो पूंछ निकली हुई थी, तो वो गया प्रीफिक्स में। और किस कार्बन पर है वो, नंबर चार पर है, इसलिए उसका प्रीफिक्स नाम पहले हम लिखेंगे फोर मेथिल, ठीक है, फोर मेथिल। और कोई प्रीफिक्स है नहीं है, तो रूट वर्ड पे जाइए, पांच कार्बन के लिए रूट वर्ड पेंट। कोई डबल बॉन्ड है क्या? डबल बॉन्ड हाँ दिख तो रहा है, बोल दीजिए दिख रहा है सर जी, कहाँ दिख रहा है? वो तो सी डबल बॉन्ड मुख्य क्रियात्मक समूह में चला गया, वो डबल बॉन्ड क्यों दिखेगा आपको? डबल बॉन्ड आपको कार्बन की श्रृंखला में देखना है, किसमें? मुख्य कार्बन की श्रृंखला में है नहीं है। तो क्या लगाएंगे आप? एन, ठीक है ना। लेकिन सफिक्स सेकेंड जोड़ते समय आपको ई हटाना पड़ेगा, तो हटा दिए ई। अब लिख दें आगे ओन, नहीं केवल ओन नहीं, इस बार ध्यान दीजिएगा, जो वो सफिक्स सेकेंड अर्थात सीओ समूह था वो दूसरे कार्बन पर है, सेकेंड कार्बन पर है, इसलिए उसके ठीक पहले दो लगाना पड़ेगा और यहाँ पर हम लिखेंगे ओन। तो नाम बन गया four methyl pentane two one, pentane two one इस प्रकार से बन गया, ठीक है ना। तो ये आपका काम हो गया, आप इस तरह से इसको बना सकते हैं। तो और एग्जाम्पल आप अपने मन से हल कर सकते हैं, जितने एग्जाम्पल आप चाहिए अपने हिसाब से बना सकते हैं। मैं कुछ एग्जाम्पल आपको बना के दे देता हूँ, आप उनको घर से कर लीजिएगा अपने मन से। तो देखिए जैसा कि पहला एग्जाम्पल है, आप तो पहले इसी को बना के दिखा दीजिए हमको, यम। दूसरा देता हूँ मैं आपको, देखिए यहाँ पे ये इस तरह से देखिएगा, ध्यान से देखिएगा कहाँ पे ख़त्म हो रहा है, और ये लगा ये, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पर देखिएगा आप, तब ये आगे बढ़ रहा है। उसके बाद ये दिखा, इधर आया, फिर ये इधर आया और यहाँ से जुड़ गया ओ एच। नंबर पाँच, नहीं नंबर चार है ये, और ये नंबर तीन था। देखिए आप इसको देखिए, इसमें हम क्या लिखेंगे, यहाँ पे मैंने जोड़ दिया सी एल और यहाँ मैंने एक पूंछ निकाल दी। तो इस प्रकार से आप इनका नाम लिख लीजिएगा। अन्य रेखा चित्र भी आप बना के नाम लिख सकते हैं। तो मैं आशा करता हूँ कि आज की वीडियो से आपने बंध रेखा चित्रण से संरचना बना के आईयूपीएसी नाम लिखना समझ लिया होगा। अगर आपको फिर भी ना समझ में आया हो तो आप कमेंट बॉक्स में नाम दर्ज करा सकते हैं, मैं आपको उसकी संरचना बना के दिखा दूंगा कि कैसे उसकी संरचना बनती है। तब तक के लिए दोस्तों गुड बाय, मिलते हैं अगले सेशन में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।